अस्सलाम वालेकुम। एक अक्टूबर से सऊदी ट्रैफिक में एक नया रूल ऐड कर दिया गया है, एक नई पेनल्टी तो नहीं कह सकता, एक नया सिस्टम जो कि कैमरे के ज़रिए स्कैन करके पेनल्टी ऑटोमेटिक जनरेट करने का नया सिस्टम ऐड किया गया है। आप बखूबी जानते हैं कि कार का इंश्योरेंस बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है और बिना इंश्योरेंस के भी गाड़ियाँ चल रही थी पहले, पिछले महीने तक जो है बिना इंश्योरेंस की भी गाड़ियाँ रोड पर चल रही थी, क्योंकि कभी यहाँ इस तरह से चेकिंग नहीं होती है कि कौन सी कार है, उसमें इंश्योरेंस है या नहीं, पेपर वैलिड है या नहीं, इस तरह की चेकिंग यहाँ बाई चांस ही होती है। तो ऐसे में अब जो है सऊदी मुरूर ने, सऊदी ट्रैफिक अथॉरिटी ने एक नया अपडेट कर दिया है। जो कैमरे हैं वो ऑटोमेटिक स्कैन करेंगे, हर कार के नंबर प्लेट को स्कैन करेंगे और उसके बाद जो कार विदाउट इंश्योरेंस चल रही है रोड पर उनको पेनल्टी जनरेट ऑटोमेटिकली हो जाएगी, उनके ऊपर फ़ाइन ऑटोमेटिकली आ जाएगा। तो ऐसे में आपकी गाड़ी का आपने इंश्योरेंस करवाना है, बहुत ज़रूरी है। और पिछले पूरे महीने सऊदी मुरूर और सऊदी ट्रैफिक अथॉरिटी ने इसके बारे में वार्निंग दी है और सजेशंस दिए हैं कि आप इंश्योरेंस जो है वो अच्छी जगह से इंश्योरेंस लें, फ्रॉड ना हो आपके साथ। आपको लगेगा आपने इंश्योरेंस करवा लिया है बट वो इंश्योरेंस नहीं होगा अगर आप किसी एजेंट से, ऐसे किसी एजेंट से आप इंश्योरेंस ले लेते हैं। तो ऐसे में आपने इंश्योरेंस अपना अच्छी जगह से लेना है। और इससे जुड़ी हुई कुछ और बातें आपको मैं बता देता हूँ किस तरीके की जो सिचुएशंस आ सकती हैं। तो गाड़ी का इंश्योरेंस सबसे पहले बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, आपकी गाड़ी का इंश्योरेंस होना चाहिए। ये कानून लाने का एक बहुत ही बड़ा रीज़न मैं आपको बता सकता हूँ। एक बहुत ही बड़ा रीज़न ये है कि सऊदी में अब तक जो भी हिट एंड रन के केसेस आप देख रहे थे कि गाड़ी किसी ने हिट की किसी की गाड़ी को और वो रुके नहीं, वो भाग गए, ऐसे ज़्यादातर केसेस में इंश्योरेंस ही वजह हुआ करता था हिट एंड रन केस का, जहां किसी ने किसी की गाड़ी को हिट कर दिया और वो रुके नहीं, भाग गए, क्योंकि उनके पास वैसा इंश्योरेंस नहीं है कि वो दूसरे की गाड़ी का डैमेज क्लेम करवा सके, तो वो रिस्क नहीं लेते, वो भाग जाते थे वहाँ से। और ऐसे में जिसका डैमेज हुआ उसको काफ़ी परेशानियाँ झेलना पड़ता था, उसको वो Najm को कॉल नहीं कर सकते क्योंकि Najm दोनों पार्टी अवेलेबल होंगी तो ही आते हैं। ऐसी सिचुएशन में आपने Muroor को कॉल करते थे और फिर जो है आप उसका एस्टीमेट बनवाते थे, उसके बाद आपका एस्टीमेट बनने के बाद जो है आपका इंश्योरेंस क्लेम आपको मिलता था, तो वो एक लॉन्ग प्रोसेस हो जाता था और ऐसे में डिपार्टमेंट का काम भी बिना किसी वजह के बढ़ जाता था। अब जो ये नया रूल आया है इसकी वजह से रोड पे जो व्हीकल्स हैं वो इंश्योर्ड होंगे, सारे इंश्योरेंस के साथ होंगे। कोई भी व्हीकल विदाउट इंश्योरेंस अगर रोड पर चल रहा है तो उसको 150 रियाल की पेनल्टी फ़ाइन ऑटोमेटिक जनरेट हो जाएगा। अच्छा, एक सवाल यहाँ पर यह बनता है कि मान लेते हैं कि किसी वजह से मुझे पेनल्टी आ गई कि मेरी गाड़ी का इंश्योरेंस नहीं है, तो ऐसी सिचुएशन में कितने दिनों का मुझे टाइम मिलेगा गाड़ी में इंश्योरेंस करवाने के लिए? या मैंने एक एक रोड से मैं जा रहा हूँ और मेरी गाड़ी स्कैन हुई और पेनल्टी जनरेट हो गई और उसी रोड पे दोबारा किसी दूसरे कैमरे ने मेरी गाड़ी को स्कैन कर लिया, तो क्या ऐसी सिचुएशन में मेरे पास दो पेनल्टीज़ आएंगी या तीन आएंगी? क्योंकि अगर मैं किसी लॉन्ग रूट पे जा रहा हूँ और मेरा इंश्योरेंस एक्सपायर हो गया है या कोई और वजह है या इंश्योरेंस है ही नहीं और ऐसे में मैंने जो है उसका वॉयलेशन किया, तो कितनी पेनल्टीज़ आ सकती हैं, कितने दिनों का मुझे टाइम मिल सकता है? तो देखिए, इसके बारे में मैं आपको क्लियर कर देता हूँ कि जो पेनल्टी है, जो फ़ाइन है, 150 रियाल है। अगर आप विदाउट इंश्योरेंस कार चला रहे हैं तो आपके ऊपर दो पेनल्टीज़ आ सकती है, दो वायलेशंस आपके ऊपर आ सकते हैं। पहला वायलेशन, क्या आपने सऊदी ट्रैफिक रूल्स का वायलेशन किया है, ये वायलेशन आपके ऊपर आ जाएगा। दूसरा वायलेशन, क्या आप विदाउट इंश्योरेंस वाली गाड़ी चला रहे हैं, ये दो वायलेशंस आपके नाम पे आएंगे।
विदाउट इंश्योरेंस गाड़ी चलाने का 150 रियाल का आपको पेनल्टी आएगा, मुखालफा आएगा। इसके बाद आपको 15 दिन का टाइम मिलेगा। 15 दिनों के अंदर आपने दोबारा अपना इंश्योरेंस जो है करवा लेना है। अगर 15 दिनों के बाद दोबारा आपका number plate without insurance scan होता है तो आपको फिर से पेनल्टी जनरेट हो जाएगी। अब इस तरह के सिचुएशन में अगर आपने पुरानी पेनल्टी पे नहीं की है तो उसके ऊपर भी कुछ पेनल्टीज़ लग सकती हैं, जिसकी पूरी जानकारी अभी नहीं है, लेकिन 15 दिनों का आपको टाइम मिलता है, उसके बाद आपका दोबारा पेनल्टी जनरेट होता है। तो ये एक ज़रूरी जानकारी, अगर बाई चांस आपने इंश्योरेंस नहीं करवाया है और आपको पेनल्टी मिल गई है तो आप 15 दिनों के अंदर अंदर अपना इंश्योरेंस अपना इंश्योरेंस ज़रूर करवा लें ताकि आप सेफ रहें। उम्मीद करता हूँ जानकारी आपको पसंद आई होगी।
भूलिएगा। मिलता हूँ आपसे अगली ऐसी एक जानकारी वाली वीडियो में।